हेलो Class-3rd स्टूडेंट्स, बच्चों आज हम हिंदी लैंग्वेज में चैप्टर नंबर सेवन रीड करेंगे, जिसका नाम है सर्वनाम। तो क्या आपको पता है सर्वनाम क्या होता है? बच्चों सर्वनाम वो शब्द होते हैं जिनको हम संज्ञा के स्थान पर प्रयोग करते हैं। जैसे संज्ञा होती है किसी पर्टिकुलर व्यक्ति या वस्तु का हमें नाम दिया होता है, किसी विशेष व्यक्ति या वस्तु का नाम, उनके नाम पर हम जो शब्द प्रयोग करते हैं उनको सर्वनाम कहते हैं। जैसे देखो स्वीटी छात्रा है, स्वीटी स्कूल जा रही है, तो यहाँ स्वीटी क्या हुआ? सर्वनाम। लेकिन अगर हम उसके स्थान पर वह प्रयोग करें, जैसे स्वीटी छात्रा है, वह स्कूल जा रही है, तो वह होंगे सर्वनाम। सर्वनाम के आपके कुछ उदाहरण दिए हुए हैं, जैसे मैं, तुम, इसका, वह, इन्हें, ये सारे आपके सर्वनाम होते हैं जो कि हम संज्ञा के स्थान पर प्रयोग करते हैं। जैसे देखो आपको यहाँ चित्र दिए हुए हैं, उसमें कुछ और उदाहरण दिए हुए हैं। गाय चारागाह में है, गाय घास चर रही है, तो हम उसके स्थान पर क्या प्रयोग कर सकते हैं? गाय चारागाह में है, वह घास चर रही है। कमलेश और कविता आपस में मित्र हैं, कमलेश और कविता बातें कर रहे हैं, कमलेश और कविता आपस में मित्र हैं, वे बातें कर रहे हैं। तो यहाँ हमने दोनों की जगह क्या लगा दिया? वे। तो वे बातें कर रहे हैं, क्या हुआ? सर्वनाम। तो वही शब्द जो हम संज्ञा के स्थान पर लगा देते हैं उनको सर्वनाम कहते हैं, जो हम यूज करते हैं। ये आपको एक टेबल दी हुई है जिसमें आपको आ, कुछ सर्वनाम दिए हुए हैं जो आपको रीड करने हैं। तो ये आपके सर्वनाम होते हैं।